दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि अगर आप एक लेबर मजदूर हैं तो आपके लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं और ये वीडियो काफ़ी अच्छा होने वाले हैं। दोस्तों देखिए, फाइनली बिहार सरकार ने यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिनमें बताया है कि अगर आप एक लेबर मजदूर हैं और आपका labour card बना है तो labour card नंबर के मदद से आप बिल्कुल फ्री में आयुष्मान कार्ड बनाकर सालाना पाँच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। इसका दोस्तों ऑफिशियली जो यहाँ पे एक जो अधिसूचना जारी किया गया है और जिनमें बताया गया है कि लोगों को जागरूक किया जा रहा है कि अगर आप एक लेबर मजदूर हैं तो आप आयुष्मान कार्ड बिल्कुल फ्री में बनाइए और सालाना पाँच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज करवाइए। किस तरह से दोस्तों आपको चेक करना है कि आपका labour card नंबर कितना है, कैसे आपको आयुष्मान कार्ड बनवाना होगा, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट देना होगा, सभी जानकारी इस वीडियो में आपको पूरे जानकारी के साथ बताने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। दोस्तों मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल Raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बिहार सरकार का लोगो दिया गया है और यहाँ पे दोस्तों labour card का जो ये लोगो बताया गया है। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा रहा है कि श्रम संसाधन विभाग बिहार सरकार। ठीक इसके नीचे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिखा रहा है कि बिहार भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड पटना। उसके नीचे दोस्तों अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसके नीचे लिखा है कि बी ओ सी डब्ल्यू से निबंधित निर्माण कामगारों के लिए निःशुल्क। अब बी ओ सी डब्ल्यू क्या होते हैं दोस्तों, तो ये मैं आपको आगे बताऊंगा, बट उससे पहले दोस्तों और कुछ बेसिक सी जानकारी जान लीजिए। यहाँ पे बताया जा रहा है दोस्तों कि आयुष्मान कार्ड बनवाने हेतु आवश्यक सूचना, यानी कि आप एक लेबर मजदूर हैं तो आपके लिए एक आवश्यक सूचना जारी किया गया है कि अब आप लेबर नंबर की मदद से बिल्कुल फ्री में आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आप जो सो कैसे चेक करेंगे कि आपका जो सो labour card बना है या फिर नहीं बना है। साथ ही आप अपने पंचायत में कितने व्यक्ति का labour card बना है कैसे चेक करेंगे, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप आयुष्मान कार्ड कैसे बनवाएंगे, क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट देना होगा, क्या आप आयुष्मान कार्ड खुद से बना सकते हैं या कहीं आपको जाने की ज़रूरत होगी, सभी जानकारी मिलेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं क्रोम ब्राउजर में और वहाँ से पहले लेबर नंबर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों मैं सिंपली यहाँ पे क्रोम ब्राउजर में आ चुका हूँ और क्रोम ब्राउजर में आने के बाद दोस्तों सिंपली आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको टाइप करना है bihar labour card, ये लिख के आपको सर्च करना है और सर्च करने के बाद दोस्तों आपको ये पहले वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उस लिंक पे भी क्लिक करके आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इस वेबसाइट पे आप जैसे आ जाते हैं फ्रेंड, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रजिस्टर लेबर, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको कुछ बेसिक सा डिटेल्स भरना होगा। सबसे पहले आपको जिला पे क्लिक करना है और आपका जो भी जिला का नाम है सिंपली आप अपने जिला के नाम पे इस तरह से क्लिक कर दीजिए।
जिला के नाम पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, शहरी यानी अर्बन, रूरल यानी ग्रामीण। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना है, अगर आप शहरी क्षेत्र से आते हैं तो इस पर क्लिक रहने देना है। तो दोस्तों मैं ग्रामीण क्षेत्र से आता हूँ तो इस पर इस तरह से हमने क्लिक कर दी है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से आपको अपना ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करना है तो इस पर इस तरह से क्लिक कीजिए और जो भी आपके ब्लॉक का नाम है सिंपली आप अपने ब्लॉक के नाम पर क्लिक कर दीजिए। ब्लॉक का नाम जैसे ही सेलेक्ट करते हैं दोस्तों उसके बाद आपको अपने पंचायत का नाम सेलेक्ट करना होगा। तो सिंपली आप इस पर क्लिक कीजिए और आपके जो भी पंचायत का नाम है सिंपली आप अपने पंचायत के नाम पर इस तरह से क्लिक कर दीजिए। ये सब डिटेल भरने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ से सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आप सर्च बटन पे क्लिक कर दीजिए। सर्च बटन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके पंचायत में जितने व्यक्ति का labour card बना होगा उनका यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा। तो दोस्तों देखिए मेरे फ़ोन का भी डाटा स्लो चल रहा है तो मैं कुछ सेकंड वेट कर लेता हूँ। और वेट करने के बाद दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है लगभग लिस्ट आ चुका है। चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमारे पंचायत में लगभग कितने व्यक्ति का labour card बना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट 215 व्यक्ति का labour card बना हुआ है। अब मान लीजिए दोस्तों कि आप अपने पंचायत का चेक करते हैं तो हो सकते हैं कि इससे ज़्यादा भी हो या फिर इससे कम भी हो। अब दोस्तों देखिए इस बीच अगर आप अपना नाम चेक करना चाहते हैं बहुत ही आसान तरीके से कि एक ही बार में पता चल जाए कि मेरा नाम कहाँ पे है। तो जैसे मान लीजिए कि मैं एक नाम को ये कॉपी कर लेता हूँ इस तरह से, किस तरह से आपको सर्च करना है ये मैं आपको बताऊंगा। तो मैं इस तरह से मैं इनका एक नाम को इस तरह से हमने कॉपी कर लिया जानकारी पर्पज से। तो आपका जो भी नाम होगा वो आपको सिंपली टाइप करना होगा। तो मैं एक नाम के लिए मैं सिंपली कॉपी कर लिया, उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करना है और थ्री डॉट पे क्लिक करना है दोस्तों सिंपली आपको यहाँ से फाइंड पेज पे क्लिक करना होगा। तो इस पर इस तरह से क्लिक कीजिए और जो भी नाम होगा इस तरह से आपको नाम लिख के सर्च करना है। जैसे ही दोस्तों जो भी आपका नाम होगा लिख के सर्च करेंगे तो इस तरह से हाईलाइट हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और साइड में आपको ये नंबर देखने को मिलेगा, तो ये नंबर आपको नोट करके रख लेना है या फिर इन्हें प्रिंट कर लेना है। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ, इन्हें कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, कहीं भी आपको जो भटकने की आवश्यकता नहीं है, बस आपको ये लेबर नंबर नोट करके रखना होगा या फिर अगर आपके पास labour card है तो उनका जीरोक्स करा लेना है। उसके बाद मैं अब आपको आगे बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से आप बिल्कुल फ्री में आयुष्मान कार्ड बनाएंगे। तो दोस्तों देखिए मैं फिर से ये नोटिफिकेशन पे आ चुका हूँ और इन नोटिफिकेशन में पूरे जानकारी बताया गया कि आप किस तरह से बिल्कुल फ्री में आयुष्मान कार्ड बनाएंगे और क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट देना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए बताया जा रहा है कि बिहार भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड से अप्रैल 2021 तक निबंधित निर्माण कामगार अपने नज़दीकी सामान्य सेवा केंद्र CSC जाकर निःशुल्क आयुष्मान कार्ड बनवाएं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे बताया गया है कि वैसे लेबर मजदूर जिनका जो रजिस्ट्रेशन अप्रैल 2021 से पहले पहले labour card बन गया है, वैसे व्यक्ति आप अपने नज़दीकी CSC सेंटर जाकर आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं, वो भी बिल्कुल निःशुल्क में। लेकिन आपको जो आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट देना होगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं बताया जा रहा है कि आयुष्मान कार्ड बनवाए जाने हेतु बोर्ड का निबंधन कार्ड, यानी कि आपके पास labour card है तो उसका जीरोक्स करा लेना है। अगर labour card नहीं है या फट गया हो, जल गया हो, कोई भी रीजन हो, तो उस बीच आपको इसी तरह से जैसे मैंने अभी आपको पीछे बताया कि नंबर निकाल लेना है लेबर नंबर, तो उस तरह से आपको निकाल लेना होगा।
या फिर उन्हें नोट कर लीजिएगा या प्रिंट कर लीजिएगा, तो वो नंबर की ज़रूरत पड़ेगा। उसके बाद आपको आधार कार्ड लेना होगा और उसके बाद आपको बैंक का जो है पासबुक की छाया प्रति, यानी ये तीन डॉक्यूमेंट का आपको जीरोक्स कराना होगा। उसके बाद आपको नज़दीकी सीएससी सेंटर जाना होगा। अब दोस्तों देखिए सीएससी सेंटर कहाँ होते हैं तो आप अपने आसपास में पता कीजिएगा। इनको कई नाम से भी जाने जाते हैं, जैसे common service centre short name होते हैं सीएससी। तो आप जो है कॉमन सर्विस सेंटर पे जाइए और वहाँ पे आप पता कीजिएगा तो वहाँ पे आपका जो सो बन जाएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूं दोस्तों कि आप जैसे ये डॉक्यूमेंट लेके जाते हैं तो जो सीएससी यूजर होते हैं वो कैसे labour card नंबर एंटर करके आपका labour card बनाएगा। तो दोस्तों सिंपली मैं क्या करता हूँ, इस तरह से स्क्वायर किया और स्क्वायर करने के बाद दोस्तों देखिए उसको आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए इस तरह से यूजर आईडी पासवर्ड दिया होता है। उस बीच क्या करेगा दोस्तों, यहाँ पे आपको building and other construction worker पे क्लिक करेगा और उसके बाद जो आपका labour card नंबर होगा वो यहाँ पे एंटर करेगा, उसके बाद सर्च करेगा, उसके बाद कुछ बेसिक सा डिटेल्स भरेगा और ये सब डिटेल्स भरने के बाद दोस्तों आपका जो लेबर आ, कुछ बेसिक सा डिटेल्स भरने के बाद दोस्तों आपका आयुष्मान कार्ड बना दिया जाएगा। अब जैसे ही दोस्तों आपका आयुष्मान कार्ड बन जाता है, आपका तो बन ही जाएगा, लेकिन साथ साथ आपको आयुष्मान कार्ड बनाते वक्त उनको बोलना है कि भैया मेरे फैमिली का भी इनमें नाम जोड़ दीजिए, तो 100% आपका भी नाम जो सो आपके फैमिली में जितने व्यक्ति होगा उन सभी का नाम जोड़ दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों ये नाम जोड़ने की प्रक्रिया सभी को नहीं दिया जाता है, जो ऑफिशियली सरकारी कर्मचारी होते हैं उनको दिया जाता है। तो ये आप चाहे तो अपने ब्लॉक में पता कर सकते हैं, वहाँ पे भी आयुष्मान कार्ड बनते हैं सरकार के माध्यम से, लेकिन नज़दीकी जो आपका सीएससी सेंटर होते हैं वहाँ पे तो बनते ही बनते हैं। तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से labour card नंबर की मदद से आप बिल्कुल फ्री में आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी पता चल सके और उन्हें भी कुछ मदद मिले।